Hare Krishna. तो आज के इस Gita Daily सेशन में आपका स्वागत है। और आज हमारी चर्चा का विषय है कृष्ण की दुर्जनों को चुनौती, खुली चुनौती। सो आज हम इस विषय में, आज के इस टॉपिक पे जो चर्चा करने वाले हैं वो ये है कि भगवान कृष्ण जो है वो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है, लेकिन दो श्रेणी के लोग हैं। एक वो हैं जो भगवान कृष्ण को पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान नहीं मानते, और दूसरी श्रेणी वो है जो अपने आप को भगवान मानते हैं। ये दोनों ही दुर्जन कहलाते हैं गीता के अनुसार। तो आज हम गीता के अनेक ऐसे श्लोक देखने वाले हैं जहां भगवान अपने भगवान होने के वर्चस्व को स्थापित करते हैं और मतलब लोगों के लिए एक सबक है कि भगवान कौन है, उन्हें पहचाना कैसे जाए और कैसे बनावटी या नकली भगवानों के झांसे में ना फंसा जाए। तो सबसे पहले हमारा विषय है कृष्ण की दुर्जनों को चुनौती। सो दुर्जन कौन होते हैं, राइट? दुर्जन किसे कहते हैं, ये है हमारा पहला प्रश्न कि दुर्जन कौन होते हैं। जो लोग भगवान कृष्ण के वर्चस्व को स्वीकार नहीं करते, ठीक है, यानी कृष्ण जो है वो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है। जो इस बात को स्वीकार नहीं करते कि कृष्ण पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, उनको गीता में भगवान कृष्ण दुर्जन इस तरह से बोलते हैं। करेक्ट। अब देखिए दुर्जनों के प्रकार, चार प्रकार के दुर्जन या दुष्कृतिना है जो भगवान सातवें अध्याय में बताते हैं। आइए सब लोग सातवें अध्याय में, मैं श्लोक संख्या लिखता हूं 7.15, अध्याय 7 श्लोक संख्या 15, इस पर आइए। इसमें भगवान श्री कृष्ण कहते हैं चार प्रकार के लोग कभी मेरे शरणागत नहीं होंगे। चार प्रकार के लोग हैं जो कभी मेरी शरण में नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि वो भगवान कृष्ण को भगवान नहीं मानते, इसलिए। तो देखिए ये चार प्रकार के लोग कौन हैं, अभी अभी इनका वर्णन दिया गया है। पहले है निपट मूर्ख, ठीक है, ये कृष्ण की शरण में नहीं जाएंगे, कहीं भी जाएंगे कृष्ण की शरण में नहीं जाएंगे। अब निपट मूर्ख, इनको कैसे समझाया गया है? सो तात्पर्य में प्रभुपाद बताते हैं निपट मूर्ख कौन होते हैं, क्या होते हैं।
ये लोग वो हैं जो दिन रात कड़ी मेहनत करते हैं इंद्रिय तृप्ति के लिए, अपने जीवन के भौतिक आनंद के लिए। मैं मेहनत करूंगा, पैसा कमाऊंगा, आनंद उठाऊंगा, लेकिन उन्हें यह नहीं पता कि हमारा परिश्रम भगवान के लिए होना चाहिए, कर्म भगवान के लिए किया जाना चाहिए, फल भगवान को समर्पित किया जाना चाहिए। तो ये लोग बस अपनी इंद्रिय तृप्ति में आहार, निद्रा, भय, मैथुन, इसमें अपना जीवन बिताते हैं। ये कहलाते हैं निपट मूर्ख। इसके पर इनका कोई लक्ष्य नहीं, भगवान की कुछ समझ है ही नहीं। तो ये हो गई पहली श्रेणी। उसके बाद दूसरे हैं नराधम। ठीक है, दूसरी श्रेणी में कौन आते हैं? नराधम लोग आते हैं। नराधम कौन होते हैं? ये लोग हैं नर अधम। अधम मतलब सबसे पतित, सबसे नीचे, मनुष्यों में सबसे नीचे श्रेणी के लोग, जिनके कोई धार्मिक विधि विधान, धार्मिक सिद्धांत ये सब नहीं होते। ये लोग कहलाते हैं नराधम, बिना धार्मिक सिद्धांतों के, बिना धार्मिक विधि विधानों के। तो ये इन लोगों का भगवान से कोई सरोकार नहीं, जो भी आ रहा है, जैसा भी आ रहा है, वो उसमें संतुष्ट रहते हैं, उसी प्रकार का जीवन जीते हैं। पर इनका भगवान से कोई सरोकार नहीं है, कोई नियम कानून, विधि विधान, संस्कार कुछ भी नहीं, बस जीने के लिए जी रहे। फिर तीसरे आते हैं माया अपहृत ज्ञाना। अपहृत ज्ञाना, अपहृत मतलब जिनका माया ने अपहरण कर लिया है, ज्ञान इनका अपहृत है, सॉरी अपहृत, अपहृत मतलब अपहरण कर लिया, अपहरण मतलब किडनैप कर लिया। माया देवी ने इनकी बुद्धि को किडनैप कर लिया है। तो ये श्रेणी कैसी होती है? ये भगवान का उपहास करते हैं, भगवान को सामान्य मनुष्य मानते हैं। तो ये होते हैं माया अपहृत ज्ञान, इनका ज्ञान जो है ये माया द्वारा हर लिया गया। ये होते हैं ज्ञानी लोग, विद्वान, दार्शनिक, वैज्ञानिक, कवि, करेक्ट। इस तरह से ये लोग बहुत ज्ञानी लोग होते हैं। किंतु प्रॉब्लम क्या है, ज्ञानी होने के बाद भी इनका ज्ञान भगवान को समझने में नहीं, भगवान का विरोध करने में, भगवान को उपहास करने में होता। ये अपने आप को श्रेष्ठ मानते हैं। और ये लोग किसी को भी भगवान मानते हैं, किसी को भी भगवान मानते हैं, खुद को भी भगवान मान लेंगे कभी, देवी देवताओं को भगवान मानते हैं। तो इस तरह से माया अपहृत ज्ञान है। फिर लास्ट में होते हैं नास्तिक लोग, जिनको कहा गया है आसुरी, यानी असुर लोग, आसुरी भाव वाले लोग।
ये कैसे होते हैं, ये कौन होते हैं आसुरी भाव वाले लोग? भगवान को नकारने वाले। भगवान ही नहीं, मैं खुद भगवान हूँ। जैसे उदाहरण के लिए पौंड्रक था, पौंड्रक कृष्ण को भगवान नहीं मानता था, वो खुद को भगवान मानता था। कंस है, हिरण्यकश्यप है, उन्होंने घोषणा कर दी थी हिरण्यकश्यप ने, मेरी पूजा करो, करेक्ट, मेरा मंत्र जप करो, ओम हिरण्याय नमः, ऐसा मंत्र है हिरण्यकश्यप का। तो ये है आसुरी लोग जो भगवान को हटाकर खुद अपने आप को भगवान की जगह पर रखते हैं। तो इस तरह भगवान बताते हैं ये सब दुर्जन बुरे लोग। कृष्ण तो कृष्ण है, लेकिन कैसे भी करके कृष्ण को भगवान नहीं बनने देना, भगवान नहीं मानना। भगवान को कोई भगवान नहीं बनाता, भगवान सदा भगवान होता है, लेकिन मानना नहीं है, मानने देना भी नहीं है किसी को। ये है इनकी मनोवृत्ति। तो एक और जगह भगवान कृष्ण बताते हैं ऐसे लोगों के विषय में कि ये लोग अज्ञान में है। 9वें अध्याय में भगवान बताते हैं ये लोग अज्ञान में। तो इन लोगों के विषय में क्या बताया गया है? अवजानन्ति माम मूढ़ा मानुषीम तनुमाश्रितम परम भावम अजानन्तो मम भूत महेश्वरम। तो दो चीजें बताई गई हैं। एक है अवजानन्ति, ये लोग मुझे गलत समझते हैं। क्या समझते हैं ये लोग? अवजानन्ति लोग भगवान को मनुष्य समझते हैं। अरे कृष्ण, सॉरी, कृष्ण भी तो हमारे जैसे मनुष्य हैं, राइट, वो थोड़ी कोई भगवान है, है कि नहीं? तो फिर वो ढूंढ ढूंढ के निकालेंगे। क्या ढूंढ के निकालेंगे? कृष्ण ने भी तो माखन चोरी की थी, भगवान होते तो उनको माखन चोरी करने की क्या जरूरत, करेक्ट। फिर कृष्ण भी तो ये क्या कहते हैं युद्ध भूमि में लगे थे, दुनियादारी के कामों में लगे थे, करेक्ट। सो कृष्ण को भी जेल में जन्म लेना पड़ा था। ऐसे वो ढूंढ ढूंढ के निकालेंगे कि कैसे कृष्ण को मनुष्य साबित किया जाए। तो ये लोग अवजानंती लोग हैं, भगवान को नहीं जानते, गलत जानते, गलत समझते। भगवान आए हैं मनुष्य रूप में, अर्जुन के सामने सारथी रूप में खड़े हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो मनुष्य है या सारथी है। इसका मतलब है कि भगवान होकर अपने भक्त पर अपनी कृपा दिखा रहे हैं। इसलिए अर्जुन कहते हैं भगवान को आप अच्युत हैं, आप बने हैं सारथी, लेकिन आपकी पोजीशन तो भगवान वाली ही है। अच्युत का मतलब होता है जो कभी भी अपने स्तर से नहीं गिरता। भगवान कोई भी लीला कर ले, चाहे माखन चोरी कर ले, चाहे जेल में जन्म ले ले, चाहे अर्जुन के सारथी बन जाए, वो रहते हमेशा भगवान ही हैं। ये तो उनके आनंद की लीला है। सो करे कुछ भी, रहेंगे दिव्य भगवान, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान। इसलिए उनको कहा गया अच्युत। आप कभी भी भगवान की पोजीशन से नहीं गिरते, कुछ भी कीजिए आप भगवान के भगवान ही रहते। करेक्ट। सो लोग जो हैं ये है वो दुर्जन जो भगवान को मनुष्य घोषित करते हैं। कृष्णा ठीक है एक मनुष्य, थोड़े थोड़े एडवांस मनुष्य, थोड़े महापुरुष, करेक्ट। उनको ज्यादा ज्ञान था इसलिए उन्होंने गीता ज्ञान दे दिया, उनके थोड़ी शक्ति थी तो उन्होंने शक्ति से चमत्कार दिखा दिए, ठीक है। हमसे थोड़े आगे हैं, ऐसा नहीं है भगवान उस कैटेगरी में नहीं आते कि हमसे थोड़ा आगे हैं। अभी हम देखेंगे आगे भगवान कैसे इन सब के क्या कहते हैं खंडन करते हैं, इन सब के विचारों का खंडन करते हैं। भगवान परम पुरुष है, महापुरुष नहीं है, साधन पुरुष नहीं है, परम पुरुष है, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान। तो ये जो शब्द है ना पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, ये किसी पुरुष से ऊपर हैं। इन जितने भी पुरुष महापुरुष जितने भी हैं सब इन सब के स्रोत हैं। ये सारे महापुरुष पुरुष इनसे आए हैं। ऐसे नहीं कि हम छोटे भाई है भगवान बड़े भाई है, नहीं, सुप्रीम फादर है वो, सुप्रीम फादर। तो ये समझना बहुत जरूरी है। दूसरी चीज अब इसमें भगवान बताते हैं ये दुर्जन लोग क्या करते हैं, अवजानंती के साथ परम भावम अजानंतो। एक तो मुझे गलत समझते हैं, ठीक है, पहली गलती गलत समझा, मनुष्य समझा। दूसरा, मैं सबका परम स्वामी, मैं परमेश्वर, मैं दिव्य परमेश्वर हूं, ये भी नहीं जानते ये लोग कि भगवान कृष्ण दिव्य परमेश्वर है, उनको ये ज्ञान भी नहीं है। और वो अब देखिए ये ज्ञान तो बहुत सारे लोगों को नहीं है, है कि नहीं? भगवान कृष्ण का वैभव, उनकी महिमा, उनका वर्चस्व, ये ज्ञान अनेक अनेक लोगों को नहीं है। लेकिन अज्ञानी दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। अज्ञानी जो है दो प्रकार के होते हैं। क्या है वो दो प्रकार के अज्ञानी? एक है ईर्ष्यालु यानी असुर, करेक्ट, और एक है जो मासूम होते हैं। अब इन दोनों को कृष्ण का ज्ञान नहीं है, ठीक है, ये भी अनजान है वो भी अनजान। असुर को अगर आप कृष्ण का ज्ञान देंगे कि भाई कृष्ण भक्ति करो, कृष्ण की सेवा करो, तो उनका क्रोध बढ़ेगा, ये क्रोधित हो जाएंगे। इसका एग्जाम्पल कौन है? हिरण्यकशिपु।
जैसे ही उनके बच्चे ने, प्रहलाद ने बोला, वनम गतो यत हरिमाश्रयता, वृंदावन जाइए, भगवान हरि का आश्रय लीजिए, तुरंत क्रोध आ गया, तलवार निकाल ली। ओहो, ऐसा बोल दिया मुझे, हरि का आश्रय लेने के लिए बोला है, क्रोधित हो। लेकिन मासूम लोग कौन होते हैं? जिनको भगवान के बारे में नहीं पता। आप उनको ज्ञान दीजिए कृष्ण का, वो तुरंत भक्ति शुरू कर देंगे। मुझे नहीं पता था कृष्ण के बारे में, अगर मुझे कृष्ण के बारे में बताया और मैंने भक्ति शुरू कर दी, मतलब मासूम है, चलो अज्ञानी था लेकिन ज्ञान मिलने से सही रास्ते पे आए। असुरी लोग ऐसे नहीं होते, कृष्ण के बारे में नहीं पता है, आप बताएंगे, ओह मुझे कृष्ण के बारे में बता रहा है, राइट। जो उनको अच्छा ज्ञान देगा ना कृष्ण का, उसी के ऊपर हमला कर देंगे। ये है ये दुर्जन, ऐसे ऐसे लोग होते हैं। सो हर अज्ञानी व्यक्ति जो है वो असुर नहीं होता। कुछ लोग ऐसे भोले भाले भी होते हैं, उनको बस किसी ने सिखाया नहीं, समझाया नहीं, अब समझा दीजिए तो सुधर जाए। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं, सिखाया सुधर आया तो वो अच्छा ज्ञान देने वाले के ऊपर ही हमला कर देंगे। ये है इसका एग्जाम्पल है हिरण्यकश्यप, isn't it? उसका एग्जाम्पल, बहुत सारे एग्जाम्पल है इसके। जो मासूम लोग थे उनको भक्ति नहीं पता थी। मृगारी एक शिकारी था, नारद मुनि ने भक्ति का ज्ञान दिया, तुरंत माला शुरू कर, सब पाप कर्म छोड़ दिए। तो वो भी दुर्जन था। दुर्जन मतलब निषाद था, शिकारी था, जंगल में पशुओं का शिकार करता था, राइट? पर जैसे नारद मुनि ने ज्ञान दिया सुधर गया तुरंत, और एक महान भक्त बन गया मृग, महान भक्त बन गया वो। तो जो मासूम है, भोले हैं, वो इस। अब चर्चा किसके लिए? अब भगवान जो ज्ञान देते हैं गीता में, दोनों प्रकार के लोगों के लिए देते हैं। मासूम लोगों के लिए इसलिए देते हैं ताकि वो भगवान का ज्ञान सीखें और भक्ति में आगे बढ़े, तो उनका जीवन सफल हो जाए। करेक्ट। ये लोग आगे बढ़ के आगे चलकर साधु बनते हैं, परित्राणाय साधुना, और फिर विनाशाय जो दुष्कृताम तो भगवान करते ही हैं। और ये ज्ञान इसलिए देते हैं ताकि आसुरी लोगों के होश ठिकाने आए कि भगवान क्या है, कौन है। और मासूम लोग ऐसे पाखंडियों को देखकर, ऐसे क्या कहते हैं, बहरूपियों को देखकर पथभ्रष्ट ना हो जाए। कोई मासूम उसको पता नहीं भगवान कौन है, अब किसी ने बता दिया ये बाबा भगवान है, वो बाबा भगवान है, ये आदमी भगवान है, ये देवता भगवान है, तो पथभ्रष्ट होने का बहुत बड़ा चांस है। सो भगवान गीता में पूरा ज्ञान देते हैं कि भगवान कौन है, क्या है और कैसे सबसे अलग है। सो अब देखते हैं हम कुछ ऐसी चीजें भगवत गीता से, कुछ ऐसी चीजें भगवत गीता से जो भगवान कृष्ण बताते हैं, जो केवल उन पर ही लागू होती है और कोई भी ऐसा दावा नहीं कर सकता। भगवान चैलेंज करते हैं, हम चर्चा कर रहे हैं ना कि भगवान के द्वारा ये चुनौती है, है कि नहीं? सो भगवान चुनौती रखते हैं सबके सामने। क्या है वो चुनौती? कि आप अगर कोई भी आप में से भगवान होने का दावा करता है, राइट, तो ये करके दिखाओ। कोई नहीं कर सकता भगवान के अलावा, तो कोई नहीं कर सकता, isn't it? तो अब देखते हैं भगवान द्वारा दी हुई चुनौती। अब देखिए दो चीज, जब भगवान ये सारी बातें बताएंगे तो जो भक्त हैं उनको सुनकर क्या होगा? उल्लास होगा, एकदम खुश हो जाएंगे भक्त, करेक्ट। आ हा हा, मेरे भगवान की महिमा देखो। जो अभक्त हैं, करेक्ट, उनको सुनकर क्या होगा? उनको सुनकर एकदम क्रोध आएगा, एकदम गुस्सा हो जाएंगे। देखो ये कृष्ण तो बस अपनी बढ़ाई किए जा रहे, किए जा रहे, किए जा रहे। लेकिन जो सत्य है वो सत्य है, करेक्ट। जो सत्य है वो सत्य है। किसी को ना पसंद आए, किसी को बहुत पसंद आए, कोई प्रफुल्लित हो जाए अपने भगवान की महिमा से, कोई और ईर्ष्यालु हो जाए, और तो इनका क्या होगा फिर आगे जाके? ऐसे लोगों का क्या होगा? किसी को पता है ऐसे लोगों का क्या होगा? भगवान ने इनके लिए गिफ्ट रखा है, स्पेशल गिफ्ट, ठीक है। इन लोगों के समझ तो आएगा नहीं भगवान की महिमा, भगवान की शरण में जाना। तो भक्तों के लिए क्या गिफ्ट है? भक्तों के लिए गिफ्ट रखा है। क्या गिफ्ट रखा है भक्तों के लिए? गोलोक जाओ, गोलोक धाम आ जाओ भक्तों मेरे पास, कभी तो दोबारा संसार में जन्म नहीं हो। लेकिन इन ईर्ष्यालु लोगों के लिए, अभक्तों के लिए भगवान ने क्या क्या वो रखा है गिफ्ट, बताऊं? आप लोग देखिए अध्याय 16, मैं श्लोक संख्या लिखता हूँ, श्लोक संख्या 19। आइए सब लोग, मिला सबको? तान अहम दुषतः क्रूरान संसारेषु नराधमान। हाँ देखिए, जो लोग ईर्ष्यालु तथा क्रूर हैं, ये लोग ईर्ष्यालु और क्रूर हैं, है ना, और नराधम है, यही अभी हमने पढ़ा प्रीवियस स्लाइड्स में, ईर्ष्यालु, क्रूर, नराधम, करेक्ट, यस, आसुरी लोग। तो अभी भगवान बोलते हैं उन्हें मैं निरंतर विभिन्न आसुरी योनियों में भवसागर में डालता रहता हूँ।
तो कहाँ डालते हैं भगवान उनको? विभिन्न आसुरी योनियों में, भवसागर में डालता रहता हूँ। ये है इनका गिफ्ट। भक्तों का गिफ्ट क्या है? मेरे पास वापस आ जाओ। तेषाम अहम समुद्धरता, मैं आपको पार लगा दूंगा, भगवान बोलते हैं भक्तों को। अभक्तों को मैं खुद, भगवान बोलते हैं मैं निरंतर विभिन्न आसुरी योनियों में भवसागर में डालता हूँ। अब नेक्स्ट श्लोक देखिए 20 नंबर। हे कुंती पुत्र, ऐसे व्यक्ति आसुरी योनि में बारंबार जन्म ग्रहण करते हुए कभी भी मुझ तक नहीं पहुंच सकते, नहीं पहुंच पाते। वे धीरे धीरे अत्यंत अधम गति को प्राप्त होते हैं। वो नीचे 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 नरक की तरफ जाते रहेंगे और भक्त ऊपर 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 कृष्ण की तरफ जाते रहेंगे। ये है वो डिफरेंस जो भगवान बता रहे हैं भक्तों के लिए और अभक्तों के लिए। सो अब देखिए भगवान की चुनौती क्या क्या भगवान ऐसी चीजें बताते हैं गीता में जो कृष्ण के अलावा और कोई दावा नहीं कर सकता, कोई चैलेंज नहीं कर सकता, कोई भी नहीं, इवन कृष्ण के अवतार भी नहीं। इसलिए कृष्ण भक्ति बहुत रेयर है, बहुत रेयर। हम उस पर भी आएंगे, कृष्ण भक्ति कितनी रेयर, रेयर मतलब दुर्लभ, ये भी भगवान बताते हैं गीता में। सबसे पहले अब आइए, सबसे पहले अध्याय 10 पे श्लोक संख्या 8। अहम सर्वस्य प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते माम बुधा भाव समन्वित। ये बहुत विशेष श्लोक है। क्यों? क्योंकि इसमें भगवान बताते हैं मैं समस्त आध्यात्मिक तथा भौतिक जगतों का कारण हूं। ये एक ऐसी चीज है जो कोई नहीं बोल सकता है संसार। क्या बता रहे हैं भगवान? समस्त, समस्त मतलब दोनों, आध्यात्मिक जगत और भौतिक जगत।
तो ये जो भौतिक संसार है ये कहाँ से आया है, किससे आया है? कृष्ण से आया है। आध्यात्मिक जगत जो है, वैकुंठ लोक है, कृष्ण लोक है, करेक्ट, ब्रह्म ज्योति है, ये किससे आई है? कृष्ण से आई। अब इस संसार में जितने भी देवी देवता है ना, ये सब संसार बनने के बाद इसमें आए। सबसे पहले ब्रह्मांड, ठीक है, इस ब्रह्मांड को आधा जल से भरा गया, गर्भोदक जल से। इसमें अनंत शेष है। अनंत शेष के ऊपर जस्ट ऐसे एक सिंबॉलिक ड्राइंग है, भगवान विष्णु लेटे हैं, उनके नाभि से कमल आ रहा है, कमल पे ब्रह्मा जी आसीन हैं, ठीक है, इस कमल के अंदर पूरा ब्रह्मा। अब ब्रह्मा जी आए, ठीक है, अब ब्रह्मा जी आए यहाँ पे, इसके बाद इन्होंने सृष्टि की। तो ये जो ब्रह्मांड है ना, ये ब्रह्मा जी ने नहीं बनाया। ब्रह्मा जी के आने के पहले ब्रह्मांड बना हुआ था, उसके अंदर ब्रह्मा जी को विराजमान किया। उनके आने के पहले ये पूरा जल भरा हुआ था, उनके आने के पहले इधर अनंत शेष पर, शेषनाग पर भगवान विष्णु विराजमान थे, मतलब शैया लेटे हुए थे, विराजमान नहीं थे, शयन में थे, करेक्ट। विराजमान मतलब बैठना होता है जनरली। तो ये सारी चीजें पहले से थी, ये कमल पहले से था, ये कमल ब्रह्मा जी के आने के पहले से था। ब्रह्मा जी ने कमल नहीं बनाया, ब्रह्मा जी ने ब्रह्मांड नहीं बनाया, ब्रह्मा जी ने विष्णु को नहीं बनाया, ये सब पहले से थे। ब्रह्मा जी ने क्या बनाया फिर? ब्रह्मा जी ने ये इन सारी योनियों को बनाया है, ब्रह्मा जी ने इन सारे ग्रह मंडलों को बनाया है, पृथ्वी लोक, स्वर्ग लोक, महर लोक, जन लोक, अतल वितल सुतल, ये सारी चीजें ब्रह्मा जी ने बनाई। उसके अंदर देवता भी ब्रह्मा जी द्वारा आए, कुछ उनके मानस पुत्र हैं, कुछ उनके द्वारा उत्पन्न किए गए हैं, इस तरह से ये सारे लोग उनके पीछे आए, राइट। सो कोई भी नहीं बोल सकता, भगवान कृष्ण के अलावा कोई ये दावा नहीं कर सकता ये सृष्टि मैंने बनाई। पहले सब कुछ बना के रखा, उसके बाद बाकी सब लोग इसके अंदर आए। अरे इसलिए भगवान बोलते हैं यूनिक चीज है। अब एक सिंपल सी चीज आपको बताता हूँ, ये दावा भगवान करते हैं कि मैंने बनाया, मैंने, ये और कोई नहीं कर सकता, क्योंकि बनाने वाला एक ही हो सकता है। आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, सिंपल सा एग्जाम्पल।
ठीक है, ये एक महिला है, महिला 1, ये महिला नंबर 2 है, दो महिलाएं खड़ी हैं, ठीक है। अब ये है एक बच्चा। अब अगर प्रश्न पूछा जाए, ये जो बच्चा है इसको जन्म देने वाले माँ कौन है? कोई बोलेंगे ये है, कोई बोलेंगे ये है, ठीक है, कोई भी ऐसे आधे लोग बोलेंगे ये है, यस महिला 1 ये इसकी मम्मी है, कुछ लोग बोलेंगे ये है, कोई भी ये नहीं बोलेगा कि दोनों ने जन्म दिया इसको, है कि नहीं? दोनों ने दिया होगा जन्म, आधा इन्होंने पैदा किया आधा उन्होंने पैदा किया, नहीं, जन्म देने वाले एक ही होती, करेक्ट। तो यही दावा कर सकते। बाकी लालन पालन कोई भी कर ले, पाल पोस के बड़ा करना, उसको हलवा पूरी खिलाना, उसको पढ़ाई लिखाई कराना, उसको रसीकरण कराना, जो भी करना है आपको, ठीक है, तो उसका करियर बनाना, उसकी शादी कराना, जो भी करना है हजारों लोग कर सकते हैं, लेकिन जन्म तो एक ही दे सकता। कोई दूसरा आके नहीं बोल सकता कि मैंने भी उस बच्चे को पैदा किया, नहीं, जन्म देने वाली माँ एक ही होती। इसी तरह भगवान बोलते हैं ये समस्त सृष्टि, इसका जन्म मुझसे हुआ है, बाकी सब तो बाद में आए हैं। सो ये चैलेंज है भगवान का। कोई भी बाबा अपने को बोले, चाहे कितनी भी लंबी दाढ़ी हो, कितने भी पके सर पे पके बाल हो, कितनी मोटी माला पहनी हो, कितने भी हजारों लाखों फॉलोअर क्यों ना हो उनके, कोई भी अगर बोले मैं भगवान हूँ, राइट, तो पहला प्रश्न है, क्या ये सृष्टि आपने बनाई है? कृष्ण बोलते हैं उन्होंने बनाई, आप तो अभी बाद में आए हो, सृष्टि तो पहले ही बन गई थी, करेक्ट, आप तो अभी आए हो। तो ऐसे तो बहुत सारे आए और गए, पर क्या ये सृष्टि आपने बनाई? क्या आप ये दावा कर सकते हो कि ये सृष्टि मैंने बनाई, मेरे शरीर के एक रोमकूप से निकली है ये सृष्टि? महाविष्णु के शरीर से एक रोमकूप से पूरा ब्रह्मांड निकलता है, कोई ऐसा दावा कर सकता है? कृष्ण दावा कर सकता है, राइट, कृष्ण दावा कर सकता है। तो भगवान की जो समझ है, भगवान का जो विषय है, ऐसा सस्ता विषय नहीं है। ऐसी ऐसी चीज जो और कोई सोच भी नहीं सकता। ब्रह्मा जी भी ये सारी सृष्टि करते हैं। क्या सृष्टि करते हैं? ये सारे लोक मंडल बना दिए, जीवों को बना दिया, है ना, बहुत सारे विधान बना दिए ब्रह्मा जी। लेकिन इन सब के लिए सामग्री कहाँ से आई? अगर आपको एक सिंपल मान लीजिए आपको एक कुत्ता बनाना है, ठीक है, एक कुत्ता है, डॉगी, इसको बनाने के लिए दो चीज चाहिए। क्या है दो चीज? नंबर 1 आत्मा, प्लस शरीर, दोनों होंगे तभी तो कुत्ता काम करेगा। शरीर को चाहिए 8 तत्व, करेक्ट? पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, मन, बुद्धि, अहंकार, ये 8 तत्व है जो चाहिए। और ये आत्मा एक और शक्ति। अब भगवान कृष्ण बोलते हैं, ब्रह्मा जी ना तो आत्मा बना सकते हैं ना ये 8 तत्व बना सकते हैं। ये आत्मा कहाँ से आई है? कृष्ण से, है कि नहीं? ये 8 तत्व कहाँ से आए हैं? कृष्ण से। ब्रह्मा जी ने क्या किया? दोनों को मिला दिया, बस। तो मिलाने का काम ब्रह्मा जी ने किया, लेकिन इनको बनाने का काम कृष्ण ने किया है। इसलिए कृष्ण सुप्रीम है। कृष्ण ने, अब देखिए, कृष्ण ने आत्मा भी, आत्मा कृष्ण से आई है, भगवान बोलते हैं मेरे अंश हैं, जो हम आगे पढ़ेंगे। ये 8 तत्व भी कृष्ण से आए हैं, यस। अब इन दोनों को मिलाना ही तो बाकी है ना। वो मिलाने के लिए ज्ञान भी तो चाहिए। वो ज्ञान कहाँ से आया है? भगवान कृष्ण बोलते हैं मुझसे आया है। मैंने ब्रह्मा के हृदय में वेद कहे थे, उन वेदों में ये ज्ञान, तेने ब्रह्म हृदय आदि कविये। तो इस तरह सब कुछ भगवान से आया है, सब कुछ भगवान के कंट्रोल में। तो पहला हमारा पॉइंट था कि समस्त आध्यात्मिक और भौतिक जगत भगवान कृष्ण से आया। कोई दूसरा दावा नहीं कर सकता कि मैंने बनाई सृष्टि, मैंने बनाई। आप कहीं पे भी देख लीजिए। अब दूसरी चीज, लोग दावा करते हैं देवताओं को लेकर, लोग देवताओं को लेकर दावा करते हैं, राइट। सो भगवान क्या बोलते हैं, ये देवता किससे आए हैं? कृष्ण से आए हैं। अध्याय 10 श्लोक संख्या 2 खोलिए। अध्याय 10 श्लोक संख्या 2। अहम आदिर ही देवानां महर्षि नाम च सर्वशः, न मे विदु सूरगणाः प्रभवं न महर्षया, अहम आदिर ही देवानां महर्षि नाम च सर्वशः। सो लोग हमेशा, बहुत सारे लोग, देखिए क्या होता है, कभी कभी ऐसे ऐसे लोग हैं जिनको समझ नहीं है, जो जिनको पता नहीं होता है इसके बारे में, गीता के ज्ञान के बारे में, भागवत के ज्ञान के बारे में, तो उनकी क्या मान्यता होती है कि आप लोग कृष्ण भक्त हो क्योंकि आपको कृष्ण पसंद है, आपको कृष्ण अच्छे लगते हैं इसलिए आप कृष्ण भक्त हो, तो आपको कृष्ण पसंद है इसलिए आप बोलते हो कि कृष्ण सर्वोपरि।
अब कोई बोले मैं शिव भक्त हूँ, कोई बोले मैं देवी भक्त हूँ। अब मुझे शिव जी पसंद है तो मैं शिव जी को सर्वोपरि बोलूंगा। कोई किसी को देवी पसंद है तो देवी को सर्वोपरि बोले, किसी को गणेश जी पसंद है, किसी को सूर्यदेव पसंद है, किसी को ब्रह्मा जी पसंद है, किसी को कोई ना कोई पसंद है पसंद। तो जिसको जो पसंद है वो अपनी पसंद से भाई अपने फेवरेट को ही बेस्ट बोलेंगे ना, you are the best, you are the best, correct, you are the top most, you are the highest. लेकिन ऐसा नहीं है। जब हम कृष्ण भक्ति करते हैं, जब हम कृष्ण की उपासना करते हैं, सेवा करते हैं, तो हम पसंद नापसंद नहीं देखते, हम वास्तविक स्थिति देखते हैं। अब ये दूसरी चीज है जो भगवान बोल रहे हैं, जो और कोई नहीं बोल सकता, सारे देवता मुझसे आते हैं। पढ़िए अभी इसका अनुवाद 10.2 का। ना तो देवतागण मेरी उत्पत्ति या ऐश्वर्य को जानते हैं और ना महर्षिगण ही जानते, क्योंकि मैं सभी प्रकार से देवताओं और महर्षियों का भी कारण स्वरूप या उद्गम हूँ। सारे देवता मुझसे आए हैं। कौन, कोई ऐसा देवता है जो बोल सकता है कृष्ण को मैंने पैदा किया? नहीं। कोई भी ऐसा देवता जो बोल सकता है कृष्ण मुझसे आए हैं, ये सृष्टि मुझसे आई? कोई नहीं बोल सकता। लेकिन कृष्ण बोल सकते हैं ये सृष्टि मुझसे आई है, ये देवता मुझसे आए हैं, मैं उनका उद्गम हूँ। वो तो मुझे जान भी नहीं सकते पूरी तरह से, मुझे पैदा क्या करेंगे। तो जो लोग नास्तिक हैं, प्रभुपाद बताते हैं, आसुरी स्वभाव के लोग जो हैं वो कृष्ण की शरण में नहीं जाएंगे, अन्य देवी देवताओं की शरण में जाएंगे, अन्य लोगों की शरण में जाएंगे। Got it? जैसे उदाहरण है, रावण था, रावण असुर है, सुप्रसिद्ध असुर है, एकदम मतलब पक्का असुर, लेकिन उसके आराध्य देव शिव जी हैं, उसके आराध्य देव कृष्ण नहीं है, विष्णु नहीं है, राम नहीं है, उसके आराध्य देव शिव जी हैं। असुरों में प्रवृत्ति होती है, किसी भी तरह से भगवान का विरोधी बनना है, द्रोही बनना है। एक और एग्जाम्पल है हिरण्यकश्यप, ब्रह्मा जी की उपासना कर रहा, ब्रह्मा जी आए थे उसको वरदान देने, तो कुछ भी करके भगवान चुनौती दे रहे हैं कि कौन ऐसा दावा कर सकता है। ये भगवान की चुनौती है कि मुझसे सारे देवता आए हैं, मुझसे सारी सृष्टि आई, कोई ऐसा सामने लाके खड़ा करो, कोई ऐसा व्यक्ति सामने लाके खड़ा करो जो इस चुनौती को हो सके, काट सके। कोई नहीं है ऐसा, कोई भी नहीं है ऐसा। तो हम भगवान कृष्ण की सेवा, उपासना, शरणागति ये सब करते हैं। क्यों करते हैं? पसंद के कारण नहीं, उनकी पोजीशन ऐसी है, हमारा संबंध उनके साथ ऐसा है, हम भगवान के अंश हैं। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, आइए तीसरे पॉइंट। तीसरा पॉइंट है सभी जीव भगवान के अंश। खोलिए 15.7।
सभी जीव, अब इन सभी जीवों में कौन आ गए? मनुष्य आ गए, सॉरी मनुष्य, यस। सभी जीवों में देवता भी तो आते हैं, बाकी के प्राणी भी आते हैं। जितने प्राणी आपको लाने लिस्ट में सब ले आइए। हम कृष्ण के अंश हैं, ये देवतागण कृष्ण के अंश हैं, करेक्ट। इसका क्या मतलब हुआ? ये पिताजी हैं, हम पिताजी के बच्चे हैं, देवता भी पिताजी के बच्चे। सो देवताओं के साथ हमारा क्या कनेक्शन हुआ? भाई हुए ना वो हमारे, ये हमारे पिता नहीं हुए, पिता तो कृष्ण हो। ये भगवान का मोर पंख, सो अभी आपको पहचान में आएगा, ये कृष्ण, ये हाथ में मुरली, ये भगवान की मुरली, ये हो गया भगवान कृष्ण, ठीक है, जस्ट सिंबॉलिक ड्राइंग समझने की। ये हो गया मनुष्य, ये हो गया देवता, डी फॉर देवता, एम फॉर। अब भगवान बोलते हैं सारे जीव मेरे अंश। कोई भी देवता ऐसा बोल सकता है? ब्रह्मा जी बोल सकते हैं सारे जीवात्मा को मैंने पैदा किया? कोई भी देव, शिव जी, देवी, कोई भी बोल सकता है? नहीं बोल सकता। क्यों? क्योंकि मम्मी तो एक ही होगी ना, करेक्ट। जिनसे हम उत्पन्न हुए, या तो मैं कृष्ण से आया हूँ या किसी देवता से आया हूँ, राइट। आत्मा, आत्मा की बात चल रही है। ममई वंशो जीव, जीव लोक। सो 15.7 में क्या बताया है कि ममई वंशो जीव लोके जीव भूत सनातना मना षष्ठानी इंद्रियाणि प्रकृति स्थानी कर्षति। इसका क्या मतलब निकलता है कि इस बद्ध जगत में सारे जीव मेरे शाश्वत अंश, मेरे शाश्वत अंश हैं भगवान बोल रहे। तो हम सब भगवान के हैं, सब मतलब सब, मनुष्य हो, देवता हो, असुर हो, पशु पक्षी प्राणी कीड़े मकोड़े जलचर वृक्ष वनस्पतियां, सब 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 भगवान के अंश। इनके जितने के अंदर भी सारे 84 लाख योनियां हैं, इनके अंदर जितने भी आत्माएं हैं, सब भगवान के अंश, किसी देवी देवता के अंश नहीं। हम भगवान से आए हैं, भगवान के पास वापस जाना है। हम किसी देवी देवता से नहीं आए हैं कि हम उनके पास जाएंगे। हम भगवान कृष्ण से आए हैं, हम उनके अंश लिखा है ना यहाँ पे, उनके पास वापस जाना है।
उनके पास वापस जाने के लिए उनकी उपासना करनी है। देवी देवताओं की उपासना से कृष्ण की प्राप्ति नहीं होती, केवल कृष्ण की उपासना से कृष्ण की प्राप्ति होती है, केवल कृष्ण की उपासना से। ये चीज बहुत सावधानी से। सो अब भगवान चुनौती दे रहे हैं, कौन ऐसा दावा कर सकता है कि ये सारे जीवात्मा उनके अंश? किसने किसने आत्माओं को पैदा किया? आत्मा कोई पैदा नहीं होती, आत्मा तो हमेशा शाश्वत रहती है, लेकिन हमारा जो कनेक्शन है ना, इटर्नल कनेक्शन, वो भगवान कृष्ण से जुड़ा है। हम उनके पार्ट एंड पार्सल हैं। सो ये दावा और कोई नहीं कर सकता, कोई नहीं कह सकता कि सारे जीवात्मा मुझसे आए या मेरे अंश हैं। ये चुनौती है, भगवान का चैलेंज है। सो आप समझ लीजिए कि भगवान ये सब चीजें बता रहे हैं गीता में। मैं हर एक के जैसा नहीं हूँ, करेक्ट? मैं सबके जैसा नहीं हूँ कि भाई किसी ने थोड़ी मेहनत करके अच्छे पुण्य कमा लिए तो देवता बन गया। मैं ऐसा नहीं हूँ कि थोड़ी मेहनत करके पुण्य कमा के भगवान बना। मैं हमेशा भगवान था, भगवान हूँ और भगवान ही रहूंगा। ये देवता थोड़े समय में, करेक्ट? जो देवता है ये आज ऊपर है, ये मनुष्य, ये देवता है ऊपर, पुण्य करके ऊपर चले गए, देवता बन गए। पुण्य खत्म हो जाएंगे, नीचे आ जाएंगे। ठीक है, मनुष्य पुण्य करेगा देवता बनेगा, पुण्य खत्म हो जाएंगे वापस आके मनुष्य बनेगा। तो ये चक्र चलता रहेगा। लेकिन कृष्ण तो हमेशा भगवान ही रहे, चाहे मनुष्य देवता बने या मनुष्य बने, चाहे कीड़ा मकोड़ा बने, हमेशा कृष्ण का ही कीटाणु बन जाए, हमेशा कृष्ण का ही अंश रहेगा। कृष्ण नहीं बदलते। हम अपने कर्मों से आगे पीछे ऊपर नीचे होते रहते हैं। चलो भाई आज कोई ऊपर जाके स्वर्ग में देवता बन गया, कल को नीचे गिर के इधर कोई और पाप कर्म करके नरक को चला गया, फिर ऊपर आके मनुष्य बन गया। ये सब चलता रहेगा ऊपर से नीचे का सफर। आज हमारा शरीर मनुष्य का है, हम मनुष्य कहलाते हैं। कल को हमारा शरीर देवता का होगा, देवता का। शरीर बदलेगा, हमारा नाम बदलेगा। कोई अज्ञानी व्यक्ति, जब हम देवता बन जाएंगे, अज्ञानी व्यक्ति आके बोलेगा आप ही हमारे सब कुछ हो, करेक्ट। जैसे आज अज्ञानी लोग बोलते हैं देवताओं को जाके आप हमारे सब कुछ हो, भगवान बोलते हैं सब कुछ तो मैं हूँ। यही तो भगवान सिखा रहे हैं, ये तो चुनौती दे रहे हैं, सब कुछ मैं हूँ, कोई दूसरा कैसे दावा कर सकता है। तो अगर कोई बोलता है कृष्ण भगवान नहीं, ये दूसरे कोई भगवान, हमारा सीधा प्रश्न है, सृष्टि की संरचना किसने की, किससे ये पूरी सृष्टि आई है, आध्यात्मिक भौतिक जगत किससे आए, ये सारे देवतागण जो सृष्टि को चला रहे हैं किससे आए, राइट, ये सारे जीवात्मा किससे आए।
ये पूरी भौतिक प्रकृति किससे आई है, किसके नियंत्रण में चल रही है? भगवान बोलते हैं सब कुछ मुझसे आया है, मेरे नियंत्रण में चल रहा है। लेकिन इतना साफ साफ लिखा है, हम एक एक श्लोक पढ़ रहे हैं, इतना साफ साफ लिखा है। आसुरी लोग इसको पढ़कर ईर्ष्यालु होंगे, सुधरेंगे नहीं। जो मासूम भोले भाले लोग हैं वो इसको पढ़कर सुधरेंगे। ओहो हो, अब मेरे को समझ में आया कि जीवन का असली उद्देश्य क्या है, जीवन का असली लक्ष्य क्या है। अब हमने तीन चीजें देखी। क्या थी तीन चीजें? मैं एक मिनट पॉइंट बाय पॉइंट लेके चलता हूं आपको। नंबर 1, समस्त आध्यात्मिक और भौतिक जगतों के कारण, करेक्ट। फिर नंबर 2, सभी, ये नंबर 2 है, देवताओं के उत्पत्ति कृष्ण से हुई, सारे देवताओं। फिर नंबर 3, सभी जीव, चाहे मनुष्य हो देवता हो, ये नंबर 3, सारे जीवों की उत्पत्ति कृष्ण से। अब नंबर 4, भगवान नहीं छोड़ रहे, भगवान नहीं छोड़ रहे, वो बता कर ही रहेंगे, सबको सिखा कर। भौतिक प्रकृति, इस भौतिक प्रकृति के नियंता, नियंता मतलब इस पर नियंत्रण करने वाले। ये दो तरीके से भगवान बताते हैं भौतिक प्रकृति के नियंता। देखिए 9वें अध्याय में देखिए पहले, फिर आगे बढ़ेंगे। हे कुंती पुत्र, यह भौतिक प्रकृति मेरी शक्तियों में से एक है और मेरी अध्यक्षता में कार्य करती है। तो भगवान ने साफ साफ बोल दिया, पहली चीज मेरी अध्यक्षता में, ठीक है। तो एकदम साफ हो गया, स्पष्ट हो गया। क्या स्पष्ट हो गया है कि ये भौतिक प्रकृति जो है ये भगवान के आदेश पे काम करती है, कृष्ण का आदेश। क्लियर? भौतिक प्रकृति भगवान कृष्ण के आदेश पर काम करती है और किसी का आदेश नहीं चलता है इसके ऊपर। इसके सारे नियम, पाप पुण्य कर्म, जितने भी नियम है इसके, जितने भी क्या कहते हैं क्लेश हैं, त्रिविध क्लेश हैं, आध्यात्मिक क्लेश, अधिभौतिक क्लेश, अधिदैविक क्लेश, ये सारे क्लेश जो प्रकृति हम पर डालती है, ये सारे कृष्ण से मतलब कृष्ण के आदेश अनुसार आते हैं। हमारे कर्मों से हम उच्च लोगों को जाते हैं, हमारे कर्मों से हम नीचे लोगों को जाते हैं, ये सारे कृष्ण के आदेश। सो ये भौतिक प्रकृति किसके आदेश में चलती है? कृष्ण के आदेश में। अब कृष्ण की अध्यक्षता में, कृष्ण के निर्देश में हमको भव बंधन में बांधा है और कृष्ण के आदेश से ही हमको भव बंधन से मुक्ति मिलती है। हमको इस भौतिक संसार में बहुत कष्ट है, भव बंधन है, हमको इस संसार से निकलना है, करेक्ट? हमको इस संसार से निकलना है, भव बंधन से निकलना है, तो क्या करना पड़ेगा? भगवान कृष्ण बोलते हैं मेरी शरण में आओगे तो इससे निकलोगे। माम एव ये प्रपद्यन्ते माया मेताम तरन्ति ते। और किसी की शरण में जाके संभव नहीं है, इम्पॉसिबल। आप किसी की भी शरण ले लीजिए और सोचिए कि मैं भव सागर से मुक्त हो जाऊं, मुझे मोक्ष मिल जाए, वैकुंठ लोक मिल जाए, कृष्ण लोक मिल जाए, इम्पॉसिबल। भौतिक प्रकृति कौन चलाती है? माया देवी यानी दुर्गा देवी। दुर्गा देवी कृष्ण की अध्यक्षता में कार्य करती है। दुर्गा देवी केवल कृष्ण का आदेश पालन करती है। अगर कृष्ण बोलेंगे छोड़ो तो वो हमें छोड़ेगी, अगर कृष्ण बोलेंगे इसे पकड़ के रखो तो हमें पकड़ के रखेगी। ऐसा तो ये पावर और किसी के पास नहीं है, ये पावर और किसी के पास नहीं है कि हमको दुर्गा देवी के चुंगल से मुक्त करा सके। दुर्गा शब्द का मीनिंग ही होता है दुर्गा। दुर्गा मतलब है कठिन, बहुत मुश्किल, गा मतलब जाना। इनको पार करके जाना बहुत मुश्किल, इनको पार करके जाना बहुत मुश्किल है। दुर मतलब है कठिन और गा मतलब जाना, निकल के जाना, यानी बच के जाना या पार जाना। तो इन्होंने ऐसा जेल बना के रखा है दुर्गा देवी ने कि अगर आपको इस जेल से मुक्ति चाहिए है, मुझे इस भव बंधन से, इस ब्रह्मांड से, इस कर्म के बंधन से, भव सागर से मुक्ति चाहिए, बस एक की ही बात सुनेगी। खोलिए 7.14।
प्रकृति के तीन गुणों वाली इस मेरी दैवी शक्ति को पार कर पाना कठिन है, किंतु जो मेरे शरणागत हो जाते हैं वे सरलता से इसे पार कर जाते हैं। अब यहाँ पर एक, अब संस्कृत में देखिए बड़ा इंटरेस्टिंग शब्द है, दैवी ही एषा गुणमयी, ही मतलब निश्चय ही, ठीक है, निश्चय ही ये दुर्गा जो है या माया जो है बहुत शक्तिशाली है। मम माया दुरत्यया, दुरत्यया का मतलब क्या है? पार कर पाना कठिन, दुस्तर। माम एव, अब फिर से एव आया है, एव का मतलब है निश्चय ही। माम एव ये प्रपद्यन्ते, मेरी ही शरण में आकर पार लगोगे। सो भगवान की पोजीशन, चैलेंज है ये भगवान का, किसी और की शरण में, अरे किसी और देवी देवता की शरण में जाकर देखो आप माया से पार नहीं लगोगे। किसी और जीवात्मा की शरण में जाकर देखो आप पार नहीं लगोगे। राइट? आप खुद के प्रयास से करके देखो पार नहीं लगोगे, माया देवी के चुंगल से नहीं निकल पाओगे। मेरी पावर, मेरी अथॉरिटी ऐसी है, I am top most, मैं सर्वोपरि हूं। दुर्गा सिर्फ मेरी बात सुनती है, ये भौतिक प्रकृति सिर्फ मेरे आदेश अनुसार चलती है। है किसी में ये हिम्मत बोलने की कि मैं अपने दम पर आपको इस भवसागर से पार लगा दूं? नो, केवल कृष्ण के दम पर। ये चैलेंज है भगवान का, कोई कितनी भी कोशिश कर ले नहीं निकल सकता इस संसार से। सो लोग ऐसे बहुत उतावलेपन में, उत्साह, अज्ञान और एरोगेंस, उसको क्या बोलते हैं, एरोगेंस को अभिमान में आके हम भगवान हैं ऐसा दावा करते हैं। एक कण के भी समान नहीं है हम भगवान के। अरे हम भगवान के एक कण के भी समान नहीं है। आपको दिखाता हूं मैं 10वें अध्याय में भगवान क्या बोलते हैं। चलिए सबसे पहले अभी आप 7.14 पे हैं, थोड़ा सा पीछे आइए, 7.7 देखिए, 7.7, रिवर्स आइए, रिवर्स। भगवान ने पंच लाइन दे दी, एकदम एकदम सॉलिड स्टेटमेंट दिया। क्या सॉलिड स्टेटमेंट दिया है देखिए, मत्तः परतरम नान्यत् किंचिद अस्ति धनंजय। मत्तः परतरम न अन्यत्, नान्यत का मतलब न अन्यत, दूसरा कोई नहीं, अन्य कोई नहीं, न अन्य। मत्तः परतरम, मुझसे ऊपर, मुझसे श्रेष्ठ और कोई नहीं है। हे धनंजय, मुझसे श्रेष्ठ कोई सत्य नहीं है। भगवान श्रेष्ठतम है। इतने बुलंदी से भगवान दावा कर रहे हैं गीता में, I am the top most, I am the supreme. ये चैलेंज है भगवान। कैसे सुप्रीम हो गए आप? अभी देखिए, Point number 1, point number 2, point number 3, point number 4, इसको भी मैं पॉइंट नंबर 4 लिखता हूँ। प्रकृति के नियंता। तो भगवान बोल रहे हैं I am the supreme, मैं श्रेष्ठतम हूँ। जैसे ही भक्त सुनेगा प्रसन्नचित्त हो जाए, और जैसे आसुर लोग सुनेंगे गुस्सा बढ़ेगा, तो उनके कान से धुआं निकलेगा। और ये भगवान बोल रहे हैं, आसुर लोग ईर्ष्यालु हो जाते हैं। भगवान का स्टेटमेंट देखना, तो भगवान ने ऐसे ही बोल, क्यों भगवान ऐसे ही बोले? वो हैं और बता रहे हैं मैं जो हूँ वो हूँ। तो इस तरह भगवान बताते हैं। अब आप देखिए, जस्ट थोड़ा समय हमारे पास, 11वें अध्याय में आइए सब लोग 11वें अध्याय में भगवान ने अपना विराट रूप दिखाया। ये श्लोक हमने रोक के रखा था अभी लास्ट के लिए। सो 11वें अध्याय में अर्जुन ने भगवान का दर्शन किया। मैं श्लोक संख्या बताता हूँ 19। एक मिनट पहले आइए 11 से 11.15, मैं इधर लिखता हूँ 11.15 से पढ़ेंगे, अध्याय 11 श्लोक संख्या 15 से पढ़ेंगे आगे तो और अच्छा होगा। अर्जुन ने कहा, यहां से अर्जुन ने ब्रह्मांड के विराट रूप का दर्शन प्रारंभ किया। सो अभी ब्रह्मांड का दर्शन, सो क्या क्या दिख रहा है भगवान के इस विराट रूप के अंदर। अर्जुन ने कहा, हे भगवान कृष्ण, मैं आपके शरीर में सारे देवताओं तथा अन्य विविध जीवों को एकत्र देख रहा हूँ। मैं कमल पर आसीन ब्रह्मा, शिवजी तथा समस्त ऋषियों एवं दिव्य सर्पों को देख रहा हूँ। ये सारे लोग भगवान के अंदर हैं। मतलब भगवान इतने महान, इतने विशाल हैं, इतने असीम हैं, इन सबको अपने अंदर समा लिया। लेकिन आपने कभी ऐसा देखा है कि ब्रह्मा जी के अंदर सारे देवता हैं, शिव जी के अंदर सारे देवता हैं, सारे ब्रह्मांड उनके अंदर है? नहीं, ये केवल भगवान कृष्ण के साथ ही संभव। अर्जुन बोल रहे हैं ना, मैं आपके अंदर ब्रह्मा जी को, शिव जी को, सारे ऋषियों को, देवताओं को, सबको देख रहा हूँ, सारे जीवों को देख रहा हूँ, विविध जीवों को। ये है भगवान की महिमा, ये है भगवान का चैलेंज। अगर कोई भगवान होने का दावा करता है, ऐसा विराट रूप दिखाओ, दिखाओ अपने अंदर सारे देवताओं को, सारे लोक मंडलों को। ये है भगवान की चुनौती।
सो मैं भगवान हूं ऐसा बोलना और मासूम लोगों की श्रद्धा के साथ खेलना सब बहुत आसान है, लेकिन पूरी गीता नहीं पढ़ना। ये 6-7 श्लोक पढ़ के समझ में आ जाए किसी व्यक्ति को कि भाई भगवान में और पाखंडी लोगों में या इस तरह के दुर्जनों में क्या अंतर है। जो भगवान होने का दावा करते हैं वो तो भगवान के आसपास भी कहीं नहीं है, है कि नहीं? तो देखिए अभी अर्जुन आगे क्या क्या बताते हैं, फिर से पढ़िए 15 नंबर। अर्जुन ने कहा, हे भगवान कृष्ण, मैं आपके शरीर में सारे देवताओं तथा अन्य विविध जीवों को एकत्र देख रहा हूँ। मैं कमल पर आसीन ब्रह्मा, शिवजी तथा समस्त ऋषियों एवं सर्पों को, दिव्य सर्पों को देख रहा हूँ। आगे देखिए, हे विश्वेश्वर, हे विश्वरूप, मैं आपके शरीर में अनेक अनेक हाथ, पेट, मुंह तथा आंखें देख रहा हूँ जो सर्वत्र फैले हैं और जिनका अंत नहीं है। आप में न अंत दिखता है, न मध्य, न आदि। आप अनंत असीम। कौन ऐसा दावा कर सकता है? भगवान के अलावा कौन ऐसा ऐसा प्रदर्शन कर सकता है विराट रूप? ये है कृष्ण का यूनिक फीचर। आगे देखिए, आपके रूप को उसके चकाचौंध तेज के कारण देख पाना कठिन है, क्योंकि वह प्रज्वलित अग्नि की भांति अथवा सूर्य के अपार प्रकाश की भांति चारों ओर फैल रहा है। तो भी मैं इस तेजोमय रूप को सर्वत्र देख रहा हूँ जो अनेक मुकुटों, गदाओं तथा चक्रों से विभूषित है। 18, आप परम आद्य ज्ञेय वस्तु हैं, आप इस ब्रह्मांड के परम आधार हैं। अर्जुन भी बोल रहे हैं, आप इस ब्रह्मांड के परम आधार हैं। लोगों से एक घर बनाने में, ठीक है, कभी कभी होता है ना, कोई किराए के घर में रहता है, किराए के घर से उनको अपना घर बनाना है, खुद का घर बनवाना है, खुद का बंगला हो या खुद का एक अपार्टमेंट लेना हो, तो पूरे जीवन की कमाई, पूरे जीवन की मेहनत निकल जाती है एक घर बनाने में। भगवान ने एक प्लेनेट नहीं, एक ब्रह्मांड नहीं, अनेक अनेक ब्रह्मांड बनाए। एक ब्रह्मांड के अंदर लाखों करोड़ों ग्रह हैं, लाखों करोड़ों ग्रह एक ब्रह्मांड के अंदर। आप रात को सितारे देखिए आकाश में, असंख्य सितारे हैं, हम गिनती नहीं कर सकते इतने सितारे, सब एक एक प्लेनेट। ऐसा ये एक ब्रह्मांड है, ऐसे काउंटलेस काउंटलेस, हम गिनती नहीं कर सकते इतने ब्रह्मांड। सब कुछ भगवान बोलते हैं मुझसे आता, सब कुछ भगवान बोलते हैं मुझसे आता। कौन कर सकता है ऐसा? ये चैलेंज है भगवान। एक घर बनाने में कमर टूट जाती है लोगों की, इतने सारे ब्रह्मांड बनाना, उनको सुचारू रूप से चलाना, उनके नियम, उनके अंदर जीवों को, जीवों के हर जीव के हृदय में जाके बैठना। करेक्ट? भगवान दावा करते हैं मैं हर जीव के हृदय में बैठा हूँ। कोई ऐसा दावा कर सकता है मैं हर एक के हृदय में जाके बैठा हूँ? नो बडी।
कोई नहीं। असंख्य जीव, असंख्य जीव। आपके घर के कोने में ही इतने बैक्टीरिया वायरस हैं, छोटे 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 छोटे। आपके शरीर पे, शरीर के त्वचा पे इतने बैक्टीरिया वायरस हैं, शरीर के अंदर इतने सारे हैं। हर एक के हृदय में भगवान बैठे हैं, उसके पूरे जीवन, एक एक जीव कैसे, क्या गिनती है जीवन की, एक एक जीव का हिसाब किताब, उसकी जर्नी में, उसकी यात्रा में पूरा उसके साथ, कभी उच्च लोक को जा रहा है, कभी नीचे लोक को जा रहा है, कभी यहाँ जा रहा है, कभी वहां जा रहा है, हमेशा उसके साथ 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 पूरा उसका हिसाब रखना, उसके असंख्य जीवन। एक भगवान सब कुछ कर रहे हैं, एक भगवान। और लोग दावा करते हैं हम भगवान हैं, या लोग दावा करते हैं कृष्ण भगवान नहीं कोई और भगवान। कोई भी ऐसा देवी देवता जो बोलता है मैं सबके हृदय में परमात्मा जैसे बैठ, उसकी पूरी जर्नी मैं संभाल रहा हूँ, नहीं। ये सब चीजें आंखें खोलने वाली चीजें हैं। आगे देखिए, जस्ट थोड़ा सा खत्म करेंगे इसको। अर्जुन आगे बताए, आप अव्यय तथा पुराण पुरुष हैं, आप सनातन धर्म के पालक भगवान हैं, यही मेरा मत है। आप आदि मध्य तथा अंत से रहित हैं, आपका यश अनंत है, आपकी असंख्य भुजाएं हैं और सूर्य तथा चंद्रमा आपकी आंखें हैं। सब कुछ भगवान के अंश हैं, इनमें से कोई भी स्वतंत्र नहीं। देखा, ब्रह्मा शिव जी भगवान के शरीर में है, सारे देवता भगवान के शरीर में है, सूर्य चंद्र उनकी आंखें हैं, सब कुछ भगवान पर आश्रित हैं, भगवान के अंश हैं ये सब। मैं आपके मुख से प्रज्वलित अग्नि निकलते तथा आपके तेज से इस पूरे संपूर्ण ब्रह्मांड को जलते हुए देख रहा हूँ। नेक्स्ट, यद्यपि आप एक हैं किंतु आप आकाश तथा सारे लोकों एवं उनके बीच के समस्त अवकाश में व्याप्त हैं। हे महापुरुष, आपके इस अद्भुत तथा भयानक रूप को देखकर सारे लोग भयभीत हैं। अब देखिए आगे, देवों का सारा समूह आपकी शरण ले रहा है, यानी सारे के सारे देवता भगवान की शरण ले रहे हैं। देवताओं को पता है सुप्रीम कौन है, करेक्ट? लेकिन देवताओं के उपासक सोचते हैं कि हमारे देवता सुप्रीम है, ऐसा नहीं है। वो सारे देवता भगवान की शरण ले रहे हैं। देवों का सारा समूह, सारे देव जो है भगवान की शरण में जा रहे हैं, और उन देवताओं के उपासक देवताओं की शरण में जा रहे हैं, और देवता किसकी शरण में जा रहे हैं? कृष्ण की शरण में जा रहे हैं। तो ऐसा हो गया। सो ये लोग सोचते हैं हमारे देवता सुप्रीम है, लेकिन अब अर्जुन बोल रहे हैं ये सुप्रीम कैसे हुए देवता लोग, ये तो आपकी शरण में जा रहे हैं। आगे देखिए, और आप में प्रवेश कर रहा है, उनमें से कुछ अत्यंत भयभीत होकर हाथ जोड़े आपकी प्रार्थना कर रहे हैं। सो देवता सब भगवान से डरे हुए हैं। आप सोचे कृष्ण की पोजीशन, ये है चुनौती जो भगवान दे रहे हैं सब। दुर्जनों अब तो आंखें खोलो, ऐसा है। महर्षियों तथा सिद्धों के समूह कल्याण हो कहकर वैदिक स्तोत्रों का पाठ करते हुए आपकी स्तुति कर रहे हैं।
शिव के विविध रूप आदित्यगण, वसु, साध्य, विश्वदेव, दोनों अश्विनी कुमार, मरुदगण, पितृगण, गंधर्व, यक्ष, असुर तथा सिद्धदेव सभी आपको आश्चर्यपूर्वक देख। इवन शिवजी भी आश्चर्यचकित हैं, ये क्या रूप है भगवान का, मतलब क्या है भगवान की। सो देवता भी आश्चर्य में पड़ गए भगवान को ऐसा देख। ये है भगवान की चुनौती कि कोई खड़ा हो सकता है भगवान के सामने चैलेंज करने के लिए कि मैं भगवान। इसलिए हमें हमेशा ध्यान रखना है कि कृष्ण भक्ति जो है ये सेंटिमेंटल नहीं है कि मुझे कृष्ण पसंद है या कृष्ण बहुत अच्छे हैं, ऐसा नहीं है। कृष्ण सब नो डाउट कृष्ण सुप्रीम अच्छे हैं, सर्वोपरि अच्छे हैं, लेकिन ये बहुत प्यारे दिखते हैं, मुझे बहुत क्यूट लगते हैं, कृष्ण बहुत नटखट हैं, उन्होंने बहुत अच्छा गीता ज्ञान दिया, या उन्होंने मुझे बहुत पसंद आते हैं, उनका चरित्र बहुत आकर्षक है, ऐसा नहीं। हम कृष्ण की शरण में जाते हैं क्योंकि हमारे जीवन का लक्ष्य वो है, कृष्ण की शरण में जाए। हम बने हैं कृष्ण की सेवा के लिए, सिर्फ हम नहीं, सारे देवी देवता कृष्ण की सेवा के लिए बने हैं, सारे जीवात्मा कृष्ण की सेवा के लिए बने हैं, इसलिए हम कृष्ण की शरण में जाते हैं। शरणागति का कारण हमारी भावना नहीं हो सकता, शरणागति के कारण हमारा कृष्ण के साथ संबंध होता है कि हमारा कृष्ण के साथ वास्तव में क्या संबंध है, उस संबंध के आधार पर हम कृष्ण के शरण में जाते हैं। ये याद रखना, करेक्ट। आज आपको कोई पसंद है, कल आपको कोई और पसंद आ जाएगा, करेक्ट? कल आपको कोई और नटखट और क्यूट लगने लगेगा, कल आपका दिल किसी और पे आ जाएगा, तो आप शरण थोड़ी छोड़ सकते। जो संबंध है वो कभी छूटता नहीं ना कृष्ण के साथ। हम भगवान के शाश्वत अंश हैं, हम चाहे देवी देवता बने, चाहे मनुष्य बने, चाहे असुर बने, चाहे कुछ भी बने, हम रहेंगे कृष्ण के ही अंश, ये टूटेगा नहीं। इसलिए हम कृष्ण की भक्ति करते हैं, राइट। आज हमारी फीलिंग अच्छी है तो अच्छा लग रहा है, कल फीलिंग खराब हो गई तो खराब लगेगा, लेकिन रिश्ता तो नहीं टूटेगा। तो हमारा जो संबंध है वो इस ज्ञान पर आधारित है, हमारी मनोभावना या मनोधर्म पे नहीं। फीलिंग तो अपने आप आएगी कृष्ण के लिए, वो तो दिल का हिस्सा है, लेकिन फीलिंग के आधार पर हमारी भक्ति नहीं होती। भगवान बोलते हैं बुद्धा भाव समन्वित, बुद्धि से और भावना से दोनों से मेरी शरणागति होती है, मेरी पूजा होती है। करेक्ट, 10 अध्याय बोलते। क्लियर? तो will stop here. ग्रंथ श्रीमद् भगवद गीता की जय, प्रभुपाद की जय।